असलाम लेकुम फ्रेंट्स वैलकम टू स्टीचिंग विट ग्रीन गैल आज की वीडियो में मैं आपको बेबी गर्ल की फ्राग की कटिंग और स्टीचिंग तावरू उसके लिए हमने कपड़ा ले लिया है और हम सिक्स मंत के बच्चे की कटिंग करेंगे यह देखे यह हमार अनी के दो ननगे तकी करेंगे नोने की फ्रेंट चार तया होगी है यानके फ्रंट ऑ बार बैग का हिसा अब हम क्या करेंगे इसको कर देंगे साईड पे और यहां पर यह हमने पेटी का कप्ड़ा ले लिया पेटी लंबाई चटूडाई आपकोग व्हॉल के बता देती क चार इंच पे हम तीरा ले लेंगे और आर्म हॉल भी हम लेंगे चार इंच यानि कि फौर इंच और यहां पे उपर से तिछा दे देंगे यहां से हम पाच इंच लेंगे लेकिन हलका सा मैं थोड़ा सा शेप दे लोंगी और उसके बाद इसकी कटिंग कर देंगे ठीक है यहा स्याम होल को काटा। और ऊपर से भी तिर्चा मार का दिया। इस तरह से कटिंग करने के बाद आप हम क्या करेंगे? इसकी नैक की कटिंग करेंगे, कपड़े को खोल लेंगे, और गहराई में हम निशान लगाएंगे दौ एंच और चुडाई में शान लगाएंगे तकरीबं तेड इंच और यहां से हलकी सी गुलाई दे लोंगे यह देखें इस तशना से गुलाई दे लिए कटिंग कर दी कटिंग करने के बाद आप हम बैक का कटिंग करेंगे लेकिन बैक का गला जो है वह आप गहराई में उससे आदा इंच कम ले लीजिएगा कर लेकिन उम्बाई टोड़ाई आप कम यह ज़्यादा अपने अमताबक कर सकते हैं अब यह देखें पेटी के उपर मैंने डेर डेर देंच पे इस तरह तीछे हलके हलके निशान लगा लिए हम इसके ऊपर बॉक्स बनाएंगे उसके लिए मैंने अपनी कड़ाई वाली मशीन ले लिए उससे जिग-जग स्ट्रीच से मैं इससे बॉक्स बनाओंगे लेकिन इस तरह जिग-जग स्ट्रीच कर लिए इस तरह हम फुल पेटी के उपर जिग-जग स्ट्रीच कर लूँगी यह देखें फुल पेटी के उपर जिग-जग स्ट्रीच कर लिए उसके बाद हम इस पेटी को साइड पे करेंगे और बैक पेटी को त्यार करेंगे उसके लिए से दर्मियान में से काट कर देंगे दर्मियान में काटने के बार यह देखे यह मैंने फटियम नहीं है यह तीन इंचोड़ा कपड़ा है यह देखे इस तरह से तीन इंची की चोड़ाई है आदा आदा इंच हमने अंदर की तरह फोल्ड किया और उसके बाद इसे इस तरह फो यह देखें, उसको भी दम्यान में राके प्टी रखेंगे और स्लाई लगा दिए यह देखें बैक के भी और फ्रेंट की दोनों ची तोनों की स्लाई हिला लगाने के बाद अब हम इन धोनों को उपर नीचे लखेंगे इस तरह से और यहां पे स्लाई लगा लेंगे इस तरह स्लाई लगाने से आपकी फ्रेंट और बैक की पेठियां बिल्कुल बराबर होंगे उसके बार मैं गगड़ी का कपड़ा लूँगी और फुल बड़ा टांका कारके यहाँ पर आदा इंच की स्लाई लगाँगी यहाँ पर हम चुनर्स डालेंगे उसके लिए आपकी मशीन का जितना भी टांका बड़ा होता हो वो आप कारने और स्लाई लगाने के बार यहाँ पर मैं इसके साथ थोड़ा सा दागर रहने दूँगी खिंचने के लिए उस दागी को पखड़ेंगे और इस तरह गगड़ी को क्हींच के इसकेण उपर चुनर्स डालेंगे मुझे यह चुनर्स उतनी हमारी 25 है यह देखे साथ रखक मैं देख ली थीझे जितनी आपकि चुनट्स पेटी के बराबर आए आप उतनी चुनट्स डाले इस σद्था से और जहां पर आपकी चुनट्स बराबर आगई वहाँ पर आप अपने डागों को लगा ले गिरा यहाँ पर मैं डागों को गिरा लगा दूँनुगी ताके हमारी चुनट्स खुले नहीं, यहां पर ही फिक्स रहें, यह देखे, इस तरह मैंने दो गिरा लगा ली, और उसके बाद मैं इन चुनट्स को बराबर करूँगी, ठीक है, यह ऐसा होता कि कहीं से कम और कहीं से ज्यादा होती है, इसलिए अगर आप ऐसा कर देंगे, त इतनी इक्वल हो जाएंगी, यह देखे, इस तरह से मैं हलका हलका से राके इसे बराबर कर लिया, अब हम क्या करेंगे, अपनी पेटी को साथ में मिलाएंगे, और यहां पर स्टीच लगाएंगे, लेकिन यहां पर जब आपने स्टीच लगानी है, तो आपने अपने टांक को छोटा कार लेना है, यह देखे, इस तरह से, यह देखे, मैं अपने टांके को छोटा कार लोंगी, ता कि हमारी चुनट्स अच्छी तरह से फिक्स होके अटैच हो जाए, अब हम इने इस तरह बिल्कुल सही सेट करेंगे, और फिर स्लाई लगाएंगे, जितनी अच्छी से आप चुनट्स डालेंगे, और स्लाई लगाएंगे, उतनी अच्छी से आपकी फ्रेंट साइड पर चुनट्स नजर आएंगे, और फिनिशिंग के साथ होंगी, अब यह हमने फ्रेंट के गड़ी टैच का ली सी, सेम तरिके से मैंने बैक की भी टैच का ली थी, और अब हम इसके यहां से कंदे टैच का लेंगे, इस तरह से हमने कंदे टैच का ली, कंदे टैच करने के बाद यह देखें, गले की जो गुलाई है, यहां पर मैं इस तरह की एक लैस लेंगी, और इसे सीदी साइट पर इस तरह रखेंगे, और यहां से शुरू करेंगे, वहां से नीचे की तरफ मोड़ देंगे और गुलाई में लैस को अटैच करते जाएंगे और स्लाई लगाते जाएंगे यहाँ पर आप कोई भी नेट की शिटल की लैस अटैच काच सकते हैं में लैस विसकोस की है और ये लाइस हमने पैर के वकफे पर लगानी है आपने ज्यादा वकफे पर नहीं लगानी है इस तरह से फुल टैच कर लेंगे लाइस को और जहां पर हतम करनी है वहां पर भी लाइस को आपको उट नीचे की तरफ इस तरह से मोड़ देना है और उसके बाद सलाई लगानी है यह देखे इस तरह से मैंने लैस को अटेच कर लिए लैस को अटेच करने के बाद हम इस तरह की एक रेव बाली पटी लेंगे डेर दिन चोड़ी और इसे फोल्ड कारके रखेंगे यह देखे इस तरह से फोल्ड कारके राक दी और अब हम इसे सलाई लगाते जाएंगे यह देखे पटी का जो हिसा हमने फोल्ड किया है वो बाहिर की तरफ है यानि कि जिस साइड से दागे निकलेंगे वो हम सलाई के अंदर देंगे और यहां पर जो हमारी लैस की सलाई है मैं उसी सलाई के उपर लगाती जाओंगी ताके हमारी उतनी ही लैस बाहिर नजर आए जितनी हमने सलाई के वकत लगाई थी अब यह देखे इसी तरह मैं गोल गोल गुमाती जाओंगी और सलाई लगाती जाओंगी क्योंकि बच्चे के फ्राक छोटे होते हैं उन्हें बहुत द्यान से स्टीच करना होता है यहां पर यह देखें इस हिसे को मैं लैस के उपर मौड़ दूँगी और सलाई को बाहर निकाल दूँगी योदे कि इस तरह स्लाई के बाईर निकाला तो यह हमारा हिस्सा इस तरह से बाहिर को आख अब हमिशने यस तरह से फोल्ड काइक जब शिलाई के तो इसे हमें तो तो प्राइ defect यहां से हमने टाप स्टीच लगा लिना है यह देखे टाप स्टीच में लगा लिया था उसके बाद हम उस कपड़े को अंदर की तरह फॉल्ड करेंगे और यहां लैस के उपर स्लाई लगाएंगे इस तरह से आपकी लैस बिल्कुल बैट के अटैच होगी यह देखे आपकी लैस बिल्कुल बैट जाएगी साथ में अब मैं इसे फॉल्ड करती जाओंगी और स्लाई लगाती जाओंगी इस तरह से हमारा गला बिल्कुल फिनिशिंग के साथ अटैच होगा अंदर की तरफ पट्टे भी लागी लैस भी लागी अब इसके बाजों के उपर मैं मगजी लगा दूंगी यह देखे इस तरह से मैंने इसके बाजों के उपर यह मगजी लगा दी यह देखे और अब हम क्या करेंगे इसकी फिटिंग के स्लाइड लगाएंगे यहां पर हमने फिटिंग ज्यादा नहीं करनी ही इसाइड जाल लगानी है यहiken कि इस तरह से 19 लगा दी झाब इसी तरह मैं इसकी दूसरी और भी we fall and come out . ठीक है यह देखे इस तुटन के IST यह हमने नीसे से बुर्टम ली तर से पार विए सब्सक्ति अथर्ल करते हैं गले वे व्रीके प्पेइसे हमने काज सब्सक्री चाहिए कर दो हैने जाते हैं जयादा हो जाती हमने फ्रॉसम wonder श्यादा हो जाती हो जाती है और ये इसके साथ हमारा ट्राॉजर है ट्राॉजर को ए देखे साइड पर मैंने वही टॉं़ें के साथ सा्थ चॉली किया है और अंदर में जीग-जाइक स्ट्रीच के साथ डिजाइन मिनना है वीडियो क्चाram डाई हो तो आपने वीडियो को लाइक जूर करना है इस तरह आप अपने किसे बच्चे के फ्राफ बना सकते हैं टैंक यू सो मच अल्ला हाफिज